हाई फ्रेंड विल्कम टू माई यूटूब चानेल मार्वेल बॉई और आज रिवू करने वाला हूँ केंट कॉम्पानी का इलेक्टिक माल्टि कुकार की बारे में अगर आप टेरेन में सपर करते हो या कोई खूमने जाते हो तो यह पोड़क्ट आपके लिए बेस्ट है अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज लाइक शियर और सब्सक्राइब कीजिए इस बॉक्स के अंदर है इलेक्टिक माल्टि कुकार जिससे आप एक ब बना सकते हो कोई भी वेजेटेबल खिचरी बना सकते हो तो देखते हैं इस पैकेट के अंदर क्या का आइटेम कॉम्पाणी ने दिया है पैकेट के अंदर पहले तो मिलेगा एक बील जो एमजन कॉम्पाणी से दिया है उसके साथ और मिला है एक इलेक्टिक केटल जो देखने भी बहुत अच्छा है और क्वालेटी भी देखिए कालर तो सबसे अच्छा लगा है मुझे वो साइनिंग कलर है और केंट कॉम्पाणी का लोगो भी देखाए दे रहा है एक मेजर्मेंट काप भी दिया है जिसके साथ आप कुछ भी मेजर्मेंट करके डाल सकते हो एक पावर बोर्ड भी दिया है जिसको उपर रखके आपको पावर लेना है और यह कोई भ सकते हो इसमें एक power switch है जिसमें आप शिफ upper temperature और lower temperature set कर सकते हो और एक power indicator है power आएगा तो light भी चलेगा लेकिन इसमें एक चीज मुझे अच्छा नहीं लगा वो है जैसे आपको कोई भी temperature आप variable नहीं कर सकते हो fixed temperature है एक high quality गलस का ढखकन आपको देखने को मिलेगा साथ में आपको चार चार टोटल आठ एटली वानाने का दो एस्टेंट मिलेगा और एक बॉयल करने के लिए आपको एक एस्टेंट मिलेगा एक साथ आप चार एक बॉयल कर सकते हो इस्टेंट के अंदर का साइट 304 ग्रेट का इस्टील है जो आपको आशनी से सापाई भी कर सकते हो और पेस्टिस कमपनी की जो सुईज है उसमें टेमप्रेचर आप रेगुलेट कर सकते हो लेकिन इसमें वो आप नहीं कर सकते हो 1.2 लिटर का एक कैटल मुझे सिफ सुईज थोड़ा अच्छा नहीं लगा आदर आइस ओवर ओल एक पोड़क्ट बहुत अच्छा है तो आप चाहे तो ले सकते हैं